हेलो स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं Cyrus Beck line clipping algorithm. देखो, इससे पहले हमने जो करी थी सुदरलैंड एल्गोरिथम करी थी, उसके बाद हमारी ये साइरस बैक आई है। तो उसमें क्या करते थे हम, जो पॉलीगन लेते थे ना, उसके साथ एक ड्रॉबैक था कि उसमें जो पॉलीगन होता था वो सिर्फ रेक्टेंगुलर हम लेते थे, ले सकते थे उसमें, है ना, रेक्टेंगुलर स्क्वायर इस तरह की शेप का ही सिर्फ ले सकते थे। अब जबकि हमारा क्या हो गया है, साइरस बैक में हम किसी भी शेप का पॉलीगन ले सकते हैं, कि चाहे वो ट्रायंगल हो या मतलब कोई भी शेप हो, है ना, सब सारी शेप्स का हम इसमें कैसी भी शेप हो उसका हम जो है उसमें से अगर हमारे को क्लिपिंग वैल्यू निकालनी है, लाइन क्लिपिंग के लिए पॉइंट्स निकालने हैं, तो वो हम फाइंड आउट कर सकते थे, जबकि सुदरलैंड में हम वो चीज़ नहीं कर सकते। तो इसके लिए जो साइरस बैक थे उन्होंने एक एल्गोरिथम दी। उन्होंने इस एल्गोरिथम में एक तो पैरामेट्रिक इक्वेशन को यूज़ करा, जो हमारी लाइन क्लिपिंग के लिए एक पैरामेट्रिक इक्वेशन यूज़ करी। दूसरा इन्होंने डॉट मैट्रिक डॉट प्रोडक्ट को यूज़ करा। अब देखो पैरामेट्रिक इक्वेशन को कैसे उन्होंने यूज़ करा कि अगर हम जैसे ये हमारा डायग्राम है और इसमें हमने ये लाइन ली है, तो लाइन ली है, इसका यहाँ से टाइम शुरू हुआ जब ये है हमारा पी ज़ीरो और यहाँ पर आया, तो यहाँ से क्या है, इसके लिए हम ले लेते हैं कि यहाँ पे t equal to zero है और ये equal to t equal to one है, यानी जो t की वैल्यू है वो लेस देन इससे और ज़ीरो और वन के बीच में है। तो अब यहाँ से स्टार्ट करके यहाँ कर दिया, ठीक है। अब हमारे पास में ये पॉइंट है, ठीक है, यहाँ पर एक ये पॉइंट है, इंटरसेक्शन पॉइंट जो है, तो हमारे को इसको फाइंड आउट करना पड़ेगा, इसको फाइंड आउट करना पड़ेगा जो हमारा मोटिव है। अब यहाँ से हमने करा, जब यहाँ से हमारी लाइन स्टार्ट हुई, अब अगर उसके बीच में हमारे को किसी भी पॉइंट पे अगर देखना है कि अगर उसके हमारे को सपोज मैं इसको ले लेती हूँ ये पी टी, ठीक है। अब अगर मैं ये पी टी ले रही हूँ तो यानी मुझे पी टी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, उसके कोऑर्डिनेट्स फाइंड आउट करने हैं कि इसके क्या कोऑर्डिनेट्स होंगे, है ना। ये जो है हमारा ये पी टी। अब देखो इसको हम कैसे ले सकते हैं कि अब हमने यहाँ से जब लिया, ये पी नॉट की वैल्यू है, पैरामेट्रिक इक्वेशन हमारी क्या होती है, देखो पैरामेट्रिक इक्वेशन होती है P T equal to P naught plus T P one minus P naught, ठीक है। अब देखो यहाँ से हम अगर t equal to zero मैं पुट करती हूँ, सबसे पहले इसकी वैल्यू निकाल रही हूँ मैं, तो देखो P0 के लिए क्या आ जाएगा हमारा, यहाँ से t की वैल्यू हम ज़ीरो पुट कर देंगे तो ये P0 plus zero P one minus P naught, तो यानी ये वैल्यू पूरी की पूरी क्या हो गई, ज़ीरो हो गई, यानी पी नॉट बचा। ये ठीक है, इसमें भी पी नॉट ही इसकी वैल्यू है। ऐसे ही हम क्या करते हैं, टी इक्वल टू वन के लिए अगर हम देखते हैं तो क्या आ जाएगी हमारे पास में P naught plus one P one minus P naught. तो अब ये क्या आ गई पी वन, तो ये हमारे यहाँ से यानी ये मैच कर गया इन दोनों का। अब हम ए, कि इसमें पी नॉट यहाँ पर है टी इक्वल टू ज़ीरो पे और पी वन है हमारा टी इक्वल टू वन के लिए। अब नेक्स्ट हम चलते हैं इसमें कि अब हमारे को वैल्यू फाइंड आउट करनी है। देखो वैल्यू फाइंड आउट कैसे करेंगे कि अगर हम जैसे सपोज एक ये ट्राइंगल लिया, हम्म, ट्राइंगल लिया, ये लाइन है हमारे पास में, ये इंटरसेक्शन पॉइंट है, ये इंटरसेक्शन पॉइंट है, ये पी नॉट है, ये पी वन है। तो हम क्या करते हैं, जो लाइन का हमें इंटरसेक्शन पॉइंट निकालना है उस लाइन को लेंगे हम, उसमें एक नॉर्मल ले लेंगे। ये देखो, ये वैसे क्या करते हैं इसमें हर एज का नॉर्मल लेते हैं, जितनी भी एजेस होती है ना हमारे पॉलीगन में, हर हर एज का जो है हम नॉर्मल लेंगे। देखो नॉर्मल इसका ये आ जाएगा, इसका नॉर्मल क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा। और एक पॉइंट ले लेते हैं हम एज पॉइंट, इसे हम ले लेते हैं पी ई। अब पी ई इसमें लिया हमने पी ई वन, सपोज ये वाले इसके लिए है पी ई वन, अगर हम मैं इसमें लेती तो क्या ले लेती पी ई टू, यहाँ लेती तो पी ई थ्री, और यहाँ पर एक पॉइंट है हमारे पास में, देखो ये पी टी जो हमारे को फाइंड आउट करना है, तो वो पी टी। अब देखो यहाँ से अगर मैं देखते हैं कि ये पॉइंट कहाँ पर है, इनसाइड ऑफ the polygon. अगर पी टी यहाँ होगा तो क्या होगा, outside of the polygon. P T यहाँ होगा तो क्या होगा, ऑन the edge. तो अब यहाँ से हमने ये नॉर्मल वेक्टर लिया। अब नॉर्मल ये किसका है, फर्स्ट लाइन है तो एन वन ले लिया, इसको लिया एन टू ले लिया, इसको लिया एन थ्री ले लिया। तो अब यहाँ से ये आ गया। तो अब अगर मैं इसको ले रही हूँ, ये नॉर्मल ले लिया, अब हमने पॉइंट के लिए लिया। देखो इसमें क्या करते हैं हम, डॉट प्रोडक्ट भी यूज़ करते हैं। क्या यूज़ करते हैं, dot product. Dot product use करते हैं। एक तो पैरामेट्रिक इक्वेशन यूज़ करेंगे, एक डॉट प्रोडक्ट यूज़ करते हैं। तो अब देखो इसमें जो हमारी जो वैल्यू आती है ना, यानी डॉट प्रोडक्ट की जो वैल्यू आती है वो हमारी वैल्यू कैसे होती है, या तो लेस देन ज़ीरो होती है या ग्रेटर देन ज़ीरो होती है या इक्वल टू ज़ीरो होती है, है ना। किसका, अब यहाँ से हमारे पीटी के लिए देख रहे हैं। देखो अगर लेस देन ज़ीरो है, लेस देन ज़ीरो है यानी हम कह रहे हैं कि वो इनसाइड ऑफ the window है। क्या है, इनसाइड ऑफ the polygon है।
पी टी अगर ग्रेटर देन ज़ीरो है, यानी यहाँ पर है, ये पी टी कहाँ पर है, यहाँ है, यानी आउटसाइड ऑफ the polygon है। हम्म? और अगर इक्वल टू ज़ीरो है तो ये यहाँ पर है, यानी एज पे है। तो अब देखो हम एज वाला ही हमें कंसीडर करना है, यानी हमें इक्वल टू ज़ीरो लेना है जो हमारी पैरामेट्रिक इक्वेशन है। अब इसको हम कैसे लेते हैं, देखो यहाँ से जब डॉट प्रोडक्ट होता है हमारा क्या होता है, अगर हम आई जे का डॉट प्रोडक्ट लेते हैं उसे क्या लेते हैं हम, इस तरह से लेते हैं कॉस थीटा। अब यहाँ से हमारा नॉर्मल वेक्टर ऐसे है, यानी ये क्या है नॉर्मल वेक्टर, यानी ये 90 डिग्री बन रहा है, और कॉस 90 क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। अब ये इस तरह से है। अब यहाँ पर अगर हम ले रहे हैं नॉर्मल वेक्टर इस तरफ है, ये अपोजिट डायरेक्शन में है, यानी वो लेस देन ज़ीरो होगा। जब यहाँ से हम देख रहे हैं तो ये सेम डायरेक्शन में है, यानी ग्रेटर देन ज़ीरो हो जाएगा। और हमें कंसीडर करना है ऑन the edge, क्योंकि हमें ये पॉइंट निकालना है। तो हम क्या करेंगे, पैरामेट्रिक इक्वेशन को जो डॉट प्रोडक्ट है उसको हम कर देंगे इक्वल टू ज़ीरो। और किसका डॉट प्रोडक्ट निकालते हैं, जो नॉर्मल वेक्टर के साथ आता है। नॉर्मल है हमारा, अभी सपोज मैं एन वन का निकाल रही हूँ, तो एन वन और यहाँ से हम निकालेंगे ये P T minus P E one, जो आपने फर्स्ट वाला लिया। हमें एक्चुअली ये हर इक्वेशन के लिए लेना है। अगर जर्नलाइज्ड फॉर्म में हमें इसे लिखना है तो हम इसे पी आई भी लिख सकते हैं और यहाँ पे ये भी लिख सकते हैं। फिर उसके बाद हम इसकी वैल्यूज चेंज कर देंगे कि N one, N two, N three जो भी हमारे को रखना है। ये इक्वल टू आ गया इसमें। अब देखो पैरामेट्रिक इक्वेशन पी टी मैंने पीछे लिखा था, क्या लिखा था parametric equation, P naught plus T P one minus P zero. इसको पुट कर देते हैं इस इक्वेशन में, यानी एन आई यहाँ से हमने रखा P naught plus T P one minus P naught minus P E I, ये रखा इक्वल टू ज़ीरो। अब इसको मैं ओपन कर देती हूँ। ओपन करके क्या आया, ये पी आई, देखो डॉट प्रोडक्ट है, डॉट प्रोडक्ट ऐसे ही लिखा जाएगा। यहाँ से ये आया एन आई डॉट टी, इसके साथ में क्या है ये P one, P one, then फिर माइनस एन आई टी, ये डॉट प्रोडक्ट पी नॉट, फिर माइनस यहाँ से क्या आ गया ये N I dot P E I equal to zero. अब हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, टी की निकालनी है। वैल्यू किसकी निकालनी है, टी की फॉर्म में हम इसको चेक करेंगे, टी का निकालेंगे। तो अब कैसे करेंगे, यहाँ से मैं टी कॉमन ले लेती हूँ, ठीक है, टी कॉमन ले लिया हमने यहाँ से, तो ये क्या आ गया एन आई, और ये डॉट प्रोडक्ट है किसका, P one minus P naught.
ये इक्वल टू यहाँ से हमने लिया, ये एन आई है यहाँ पर, एन आई के साथ में ये जब उधर जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, और ये वाला किसमें आ जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। तो यहाँ से टी इक्वल टू क्या आ गया, N I then P E I minus P naught divide by N I फिर P one minus P naught. अब देखो ये डॉट प्रोडक्ट में है, हम इसे ऐसे ही कैंसिल नहीं कर सकते, हमें इसे एज it is रखना पड़ेगा। अब क्या करते हैं, इस डिनोमिनेटर को यानी P one minus P naught equal to ले लेते हैं हम डी। इसकी एक वैल्यू को, मतलब ये जो है हमारी कांस्टेंट वैल्यू है, तो हमने इसको डी से शो कर दिया। अब देखो यहाँ से जो हमारा आएगा, ये आया हमारे पास में, जब यहाँ से हमने ये एन आई जो डी हमारा है वो क्या होता है, यहाँ से हम यहाँ से लिविंग पॉइंट और एंटरिंग पॉइंट कैलकुलेट करते हैं। ये जो वैल्यू होगी ना, ये नॉट इक्वल टू ज़ीरो होगी, नॉट इक्वल टू ज़ीरो है, यानी इसकी जो वैल्यू होगी ना वो मतलब एज से पैरेलल नहीं होगी, मतलब edge not parallel to the line. तो इसकी जो वैल्यू होगी वो टी की वैल्यू होगी ज़ीरो और वन के बीच में, किसमें होगी, ज़ीरो और वन के बीच में होगी। तो अब जब यहाँ से होगा तो यानी ये जो हमारी ये वैल्यू है ना, यहाँ से या तो ये लेस देन ज़ीरो होगी, तो हम इसे मान लेते हैं लिविंग पॉइंट, लिविंग पॉइंट, ठीक है, लिविंग पॉइंट मान लेते हैं। और अगर डी हमारा ग्रेटर देन ज़ीरो है तो हम मान लेते हैं इसे एंटरिंग पॉइंट, एंटरिंग पॉइंट है। अब हम कैलकुलेट इसी तरह से क्या कैलकुलेट करेंगे, हम एन टू कैलकुलेट करेंगे और पी ई टू कैलकुलेट करेंगे, फिर एन थ्री कैलकुलेट करेंगे और पी ई थ्री, इससे क्या निकालेंगे, टी टू की वैल्यू निकाल देंगे, इससे निकाल देंगे टी थ्री की वैल्यू निकाल देंगे। अब यहाँ से हमने, और ये जो इस ये वाला जो कैलकुलेट करा ये हमने टी वन निकाल दिया, ठीक है, यानी N one P E one. अब ये हमारे पास में तीनों की ये वैल्यूज़ आ गई। अब यहाँ से सपोज मैं कह रही हूँ आपसे कि जो टी वन और टी थ्री, टी वन और सॉरी टी टू और टी थ्री, ये दोनों हमारे हैं एंटरिंग पॉइंट, ये दोनों हैं हमारे एंटरिंग पॉइंट है, और जो टी वन है वो है लिविंग पॉइंट, ठीक है, लिविंग पॉइंट है, यानी डी की वैल्यू जो आ रही है वो लेस देन ज़ीरो आ रही है, तो ये हमारी लिविंग पॉइंट है। जहाँ पर भी एंटरिंग पॉइंट होता है, तो अब जैसे दो वैल्यू है, मे बी यहाँ पे तीन वैल्यू भी हो सकती है, चार भी हो सकती थी, तो उसमें क्योंकि जितने पॉलीगन में जितनी एजेस होंगी उतनी वैल्यूज होगी, तो इसमें से जो भी हाईएस्ट वैल्यू होगी ना हम उससे कंसीडर करेंगे।
हाईएस्ट वैल्यू को कंसीडर कर लेंगे एंटरिंग पॉइंट में से, और लिविंग पॉइंट में से हम लोएस्ट वैल्यू को कंसीडर करेंगे। इसमें किसको करेंगे? लोएस्ट वैल्यू को कंसीडर कर लेंगे। अब यहाँ से हमने दोनों वैल्यूज़ निकाल ली और फिर इन दोनों वैल्यूज़ को हम कहाँ जो पैरामेट्रिक इक्वेशन है ना उसमें पुट कर देते हैं। यहाँ पर जो पैरामेट्रिक इक्वेशन हमने जो पीछे ली थी, और फिर हम यहाँ से जो दोनों पॉइंट्स हैं यानी x और y, क्योंकि ये दो पॉइंट्स हमारे आएंगे, उन दोनों पॉइंट्स को रख करके हम जब इसकी वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास कोऑर्डिनेट आ जाएंगे x और y, क्योंकि हमें पी टी के कोऑर्डिनेट्स ही निकालने होते हैं x और y। जैसे कि हम 2D में हमने करा था उसमें भी हम x और y निकालते हैं, इसी तरीके से हम इसमें भी करेंगे और इसमें भी उस कोऑर्डिनेट्स को कैलकुलेट करेंगे। हम इसमें ये जो है ये इसका एल्गोरिथम हो गया, इस पे हम बेस्ड एक न्यूमेरिकल भी देख सकते हैं, तो उससे फिर आपको और इसका क्लियर हो जाएगा कि, कि हम कैसे इसके कोऑर्डिनेट्स को कैलकुलेट करते हैं। अदरवाइज जो है ये एल्गोरिथम हमारी क्या है, साइरस बेक एल्गोरिथम है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करें इस वीडियो को। Thank you students.